नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, Himalaya Edu Hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आज के इस सेशन में हम बातचीत करेंगे अपनी जो नई रीट भर्ती परीक्षा आने वाली है उसके बारे में। जनवरी के अंदर आपकी पात्रता परीक्षा होगी और एक महीने बाद में आपकी जो रीट जो मेंस होगी, जो मुख्य परीक्षा होती है, उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और जहां तक माने मई या जून तक आपकी मुख्य परीक्षा हो जाएगी। तो ज्यादा समय अपने पास में है नहीं और इस बार शिक्षक बनने का जो आपका सपना है वो जरूर पूरा हो, उसके लिए Himalaya Edu Hub पग पग पे आपका साथ देने को तैयार है। तो चलिए हम बातचीत करते हैं आज की इस सेशन के बारे में, जिसमें हम मुख्य रूप से बातचीत करेंगे कि रीट प्री को तो किस तरह से क्लियर करें, कितने मार्क्स हमें उसके लिए चाहिए, दो महीने का हमारा मास्टर प्लान क्या होना चाहिए और ऐसा प्लान करेंगे अपन कि रीट प्री तो क्लियर होगा ही होगा, बट रीट मेंस की सिक्सटी परसेंट तैयारी तो अपनी इन दो महीनों में ही हो जाएगी, आराम से हो जाएगी। देखिए, अगर हम बातचीत करें रीट प्री की, सबसे पहले हम बातचीत करेंगे रीट प्री। रीट प्री निकालने के लिए जो आपकी पात्रता परीक्षा होती है, पात्रता की बात कर रहा हूं मैं, जो आपकी पात्रता परीक्षा होती है उसे पास करने के लिए कितने नंबर चाहिए भाई? सिक्सटी परसेंट। की कौन सी कैटेगरी के बता रहा हूं मैं? जनरल कैटेगरी के, मतलब सिक्सटी परसेंट मैंने मैक्सिमम बताया आपको। फिर कैटेगरी वाइज है, जैसे ओबीसी के लिए कितने हैं, एमबीसी के लिए कितने हैं, एससी के लिए कितने मार्क्स हैं, fifty five percent मार्क्स। Okay, और रीट प्री का अगर आप सिलेबस देखते हो, आपको रीट प्री का सिलेबस देखना है और एक तरफ मैं बातचीत करता हूं रीट मेंस। ये एग्जाम अगर आप क्लियर करते हो रीट मेंस, तो आप क्या बन जाओगे? एक भावी शिक्षक, एक बहुत ही शानदार आप शिक्षक बन जाओगे, आपको नौकरी मिल जाएगी। उसके लिए आपको रीट मेंस निकालना पड़ेगा, रीट मेंस में बैठने के लिए आपको रीट प्री निकालना पड़ेगा। अब रीट मेंस का जो सिलेबस है, अपन बातचीत करेंगे इन दोनों के सिलेबस पे और एक प्यारी सी स्ट्रेटेजी मैं आपको अच्छे से समझाता हूं। देखो, साठ परसेंट मार्क्स चाहिए। अगर आप तैयारी करते हैं रीट मेंस पे फोकस करके, तो क्या आपका रीट प्री निकल सकता है? बताओ। अगर आप रीट मेंस पे फोकस करके तैयारी करते हैं तो क्या आपका रीट प्री निकल सकता है? बिल्कुल निकल सकता है, डेफिनेटली निकल सकता है। कैसे निकल सकता है मैं बताता हूं। देखो, साइकोलॉजी का जो बहुत सारा सिलेबस है वो दोनों का लगभग सेम है, बहुत सारे टॉपिक्स दोनों में अदर सब्जेक्ट्स के भी सेम है। तो अब आपको करना क्या है कि सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए, जिसमें से फोर्टी परसेंट मार्क्स जो हैं वो तो इन दोनों का जो सेम सिलेबस है, कितने परसेंट? फोर्टी परसेंट मार्क्स जो इन दोनों का सेम सिलेबस है वहीं से आ जाएंगे। तो ये फोर्टी परसेंट मार्क्स यहां पहुंच गए। अब बचे कितने? Twenty percent. अब आप कहोगे सर ये ट्वेंटी परसेंट मार्क्स हम कहां से लेके आए? अब ये ट्वेंटी परसेंट मार्क्स के लिए आपको कुछ ही नहीं पढ़ना है और ये आपके ट्वेंटी परसेंट मार्क्स आ जाएंगे। अब ऐसे बोलोगे सर आप तो गोली दे रहे हो। गोली देने की बात नहीं है, ध्यान से सुनना मेरी बात। आपने एग्जाम दिया पीटीटी, आप में से बहुत सारे विद्यार्थी जिन्होंने बीएड कर रखी है, बहुत सारे विद्यार्थी हैं जिन्होंने बीएसटीसी कर रखी है, तो इनमें जो एकदम नॉर्मल नॉर्मल जीके वाले क्वेश्चंस आए हैं, आपने ये एग्जाम्स भी तो निकालने हैं, तो यार स्वयं के ऊपर थोड़ा सा भरोसा रखो खुद के ऊपर। ये 20% मार्क्स वही है। ऐसे बोलते हैं ना कि बहुत सारे विद्यार्थी ये बात कहते रहते हैं, कुछ पेरेंट्स भी ये बात करते हैं कि हाँ अपने यार 20-25% तो मार्क्स तो बिना पढ़े ही आ जाएंगे। ये वो वाले मार्क्स हैं 20%। पढ़ना क्या आपको, ये 40% लेके आने आपको पढ़ के, और ये 40% अपन लेके आएंगे रीट मेंस के ऊपर अच्छे से फोकस करके। साथ साथ में अपन टेस्ट लगाएंगे खूब सारे, मेंस के साथ साथ में प्री के ऊपर भी हमारा फोकस रहेगा। और बातचीत करें, अगर हम अपन दोनों की तैयारी करते हैं तो आपकी रीट मेंस की बहुत ही बेहतरीन तैयारी हो जाएगी और रीट प्री आपकी निकल जाएगी। अर्थात अपन एक तैयारी करेंगे फाउंडेशन वाले तरीके से, फाउंडेशन जिसमें मुख्य फोकस हमारा रीट मेंस पे होगा, रीट की मुख्य परीक्षा के ऊपर होगा, और रीट प्री भी हमारा निकल जाएगा, अच्छे खासे मार्क्स से हमारा रीट प्री निकल जाएगा। इसके लिए अपन क्या करेंगे अपने फाउंडेशन में, देखो मैं बताता हूं आपको, कुछ बातें बताता हूं। Himalaya Edu Hub का जो Foundation Batch है रीट के लिए, आप मेरी बातें ध्यान से सुनना। जो Foundation Batch है इसमें क्या करेंगे अपन, सिलेबस में जो टॉपिक दिए हुए हैं टॉपिक वाइज अपनी क्लासेज रहेंगी। दूसरी चीज, टॉपिक वाइज अपने टेस्ट रहेंगे। ये Foundation Batch वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं बता रहा हूं, टॉपिक वाइज आपकी क्लासेस रहेंगी, टॉपिक वाइज आपके टेस्ट रहेंगे। फिर टेस्ट जो है इनका लेवल बढ़ेगा और ये टॉपिक से बढ़ के सब्जेक्ट वाइज जाएंगे। इसके बाद लेवल थोड़ा और बढ़ेगा और लेवल और बढ़ के क्या होंगे फिर ये, फिर आपका जो कंप्लीट सिलेबस है, फिर आपका जो कंप्लीट सिलेबस है, कंप्लीट सिलेबस के अकॉर्डिंग फिर आपके ये टेस्ट होंगे। तो प्यारे बच्चों, अगर आप रेगुलर टेस्ट भी देते हो, चीजें पढ़ के टेस्ट देते हो, ऐसे नहीं मुंह उठा के गए सीधा टेस्ट देने बैठ गए, उससे कोई फायदा नहीं होने वाला है। फायदा कैसे होता है, पढ़ के जाओ, टेस्ट दो, टेस्ट देने के बाद वापस घर पे आओ, जिन जिन टॉपिक्स का टेस्ट था देखो कितने सवाल गलत हुए हैं, वो सवाल गलत हुए हैं तो क्यों हुए हैं, और मैंने कौन सा ऑप्शन किया है जो मुझे नहीं करना चाहिए था और मुझे कौन सा ऑप्शन करना चाहिए था। ये चीजें आप स्वयं का मूल्यांकन जब करते हो तब आपके लिए कोई भी टेस्ट सीरीज या फिर आप जो भी टेस्ट देते हो वो आपके लिए बहुत ही शानदार साबित होंगे, वो आपको ऊंचाइयों पर लेके जाएंगे और उनसे डेफिनेटली आपकी प्रोडक्टिविटी जरूर बढ़ेगी।
तो ये बात थी Foundation Batch की। अब टेस्ट सीरीज की मैं बात बताता हूं आपको। टेस्ट सीरीज जो कि मुख्य रूप से इसका फोकस किस पे रहेगा, पात्रता परीक्षा पे। रीट जो प्री होगी अपनी, REET Pre जो होगी इसके ऊपर फोकस रहेगा। मेरी बात सभी ध्यान से सुनेंगे एकदम। REET Pre पे फोकस रहेगा। अब REET Pre पे फोकस रहेगा और ये टेस्ट सीरीज कब से शुरू होने वाली है भाई? टेस्ट सीरीज शुरू होगी अपनी 10 नवंबर से। कब से शुरू होगी अपनी टेस्ट सीरीज? 10 नवंबर से ये टेस्ट सीरीज शुरू होगी और ये टेस्ट सीरीज ऑनलाइन भी रहेगी और ये टेस्ट सीरीज ऑफलाइन भी रहेगी। ऑनलाइन जिनको टेस्ट सीरीज देनी है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी ऐप का लिंक दिया हुआ है, वहां से एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लें। और दिवाली का जो ऑफर है अभी लॉन्च करने वाले हैं, दिवाली का ऑफर, दिवाली का ऑफर लगा के और आप सस्ते में वो टेस्ट सीरीज खरीद सकते हैं। उस टेस्ट सीरीज के अंदर आपको इतने शानदार क्वेश्चन मिलेंगे जो डायरेक्ट रिलेवेंट होंगे आपकी रीट पात्रता परीक्षा से। इसलिए सभी टेस्ट सीरीज को जरूर ज्वाइन कर लेंगे। ये टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाली है बच्चों। यार इतने महंगे महंगे आप लोग कोर्स खरीदते हो, आप एक शिक्षक बनने जा रहे हो, आप एक शानदार टेस्ट सीरीज जरूर खरीदें। मेरा आपको पर्सनली है, व्यक्तिगत रूप से यह सुझाव है। इस टेस्ट सीरीज के अंदर 9 टेस्ट होंगे आपके टोटल, तो देखो 14 टेस्ट होंगे। टोटल टेस्ट कितने होंगे? 14। टोटल 14 टेस्ट होंगे। इनमें से 9 टेस्ट जो होंगे वो टॉपिक वाइज या फिर जिन्हें शेड्यूल टेस्ट कहते हैं, टॉपिक वाइज या फिर जिन्हें शेड्यूल टेस्ट कहते हैं, टॉपिक वाइज होंगे या शेड्यूल वाइज होंगे। इसमें क्या होगा कि इस वाले सब्जेक्ट से ये वाला टॉपिक, इस वाले सब्जेक्ट से ये वाला टॉपिक, इससे ये, इससे ये, तो अलग-अलग सब्जेक्ट से कुछ-कुछ टॉपिक उठाए जाएंगे ताकि आप सारे के सारे सब्जेक्ट्स भी कवर कर सको और उनके टॉपिक्स भी आप कवर कर सको। तो इस तरह के तो 9 टेस्ट होंगे। और फिर जो 5 टेस्ट होंगे आपके, 5 टेस्ट होंगे, ये फुल सिलेबस पे आधारित टेस्ट होंगे, full, full syllabus based test होंगे। तो आप ये टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करें, आज ही डाउनलोड करें Himalaya Edu Hub. वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको हमारी ऐप की लिंक मिल जाएगी। ओके, चलिए अब अपन बातचीत करते हैं कि REET Pre में कैटेगरी वाइज कौन सी कैटेगरी को कितने मार्क्स चाहिए। चलिए देखो, यह है कैटेगरी, एक साइड कैटेगरी मेंशन है और एक साइड मार्क्स कितने चाहिए, मार्क्स मेंशन है। ओके, तो जो जनरल कैटेगरी है, सामान्य जो जनरल कैटेगरी है, जनरल कैटेगरी को 90 नंबर चाहिए। और कितने में से चाहिए भाई? मैं पात्रता परीक्षा की बात कर रहा हूं, रीट पात्रता परीक्षा की। पात्रता परीक्षा को क्लियर करने के लिए जो जनरल कैटेगरी है उसको 150 में से टोटल कितने होते हैं, कितने नंबर का पेपर है, 150 नंबर का पेपर है। और कितना टाइम मिलेगा पेपर के लिए भाई? 2.5 घंटे का समय मिलेगा।
ढाई घंटे का आपको समय मिलेगा, डेढ़ सौ सवाल आएंगे, डेढ़ सौ नंबर का होगा और डेढ़ सौ में से आपको नब्बे नंबर लाने होंगे पात्रता क्लियर करने के लिए, या फिर अगर बातचीत करें तो साठ परसेंट मार्क्स आपको हासिल करने होंगे। और ये तभी आएंगे जब आप रीट मेंस के ऊपर ज्यादा फोकस रख के तैयारी करेंगे, क्योंकि अपना लक्ष्य सिर्फ रीट प्री क्लियर नहीं है, अपना लक्ष्य है शिक्षक बनना, और शिक्षक अपन तभी बन पाएंगे जब अपना रीट मेंस क्लियर हो, और वो भी शानदार मार्क्स से, क्योंकि आपको भी पता भाई कट ऑफ बहुत हाई जाने लगी है आजकल, बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं। आगे देखें, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एमबीसी और एससी कैटेगरी तिरासी नंबर या फिर पचपन परसेंट। आगे देखें, अनुसूचित जनजाति के लिए तिरासी नंबर या फिर पचपन परसेंट। फिर देखें तो विधवा, परित्यक्ता महिलाएं और जो भूतपूर्व सैनिक हैं उनको पिचहत्तर नंबर चाहिए, अर्थात पचास प्रतिशत नंबर चाहिए। फिर देखें दिव्यांग श्रेणी से जो है साठ नंबर या फिर चालीस प्रतिशत। उसके बाद में सहरिया जनजाति के जो विद्यार्थी हैं उनको चौवन नंबर या फिर सिर्फ छत्तीस प्रतिशत मार्क्स उनको हासिल करने हैं पात्रता क्लियर करने के लिए। तो पात्रता तो आपकी आराम से क्लियर हो जाएगी, लेकिन बेटा मेंस कैसे क्लियर होगी? मेंस कैसे क्लियर होगी? मेंस क्लियर होगी अभी से तैयारी करने से, अभी से लगो तैयारी के, तुरंत तैयारी के लग जाओ, बिल्कुल भी वेट मत करो कि पांच दिन रेस्ट लेते हैं, सात दिन रेस्ट लेते हैं, दिवाली बाद तैयारी करेंगे, दिवाली फिर से आ जाएगी अगले साल, लेकिन रीट का भरोसा नहीं आएगी कि नहीं आएगी। समझ रहे हो मेरी बात? तो ये जो तीज त्योहार है बेटा, ये आते रहते हैं, हर वर्ष आते हैं और आते रहेंगे, हमारी संस्कृति का हिस्सा है। और जो रीट है, जैसे अपने राजस्थान में फेमस है, बेरोजगारों का कुंभ है क्या रीट, तो ये एक बार फिर से कुंभ मेला लगने वाला है और अपनी तैयारी खींच के कर लो, अभी के अभी कर लो। शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में राजस्थान में सर्वश्रेष्ठ परिणाम देने वाला संस्थान Himalaya Edu Hub हमेशा तैयार है आपकी हर प्रकार की सहायता के लिए। आपको बहुत ही अच्छी तैयारी करवाई जाएगी। फैकल्टी की जो टीम है, हमारी फैकल्टी टीम जो है वो शानदार सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स हैं। वो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स ही नहीं है, वो रीट एक्सपर्ट्स भी हैं। उन्होंने काफी विद्यार्थियों का भविष्य जो है उज्जवल किया है। रीट को समर्पित एक संस्थान है, शिक्षक भर्ती परीक्षाओं को संबंधित हमारा संस्थान है। तो आप जरूर जुड़िए Himalaya Edu Hub से। यूट्यूब चैनल को आप सभी सब्सक्राइब कर देंगे ताकि जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो टाइमली आपके पास में आ सके। ऐप जरूर डाउनलोड कर लेंगे। जितने भी कोर्सेज हैं उनके ऊपर अभी दिवाली के ऊपर बहुत सारे ऑफर्स आने वाले हैं, तो रीट के कोर्सेज जो हैं उनको आप जरूर लॉगिन कर लें, ऑफर्स का फायदा जरूर उठाएं। और टेस्ट सीरीज, भाई टेस्ट सीरीज अगर किसी ने नहीं खरीदी है, दस नवंबर से टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है, दस नवंबर से ऑनलाइन और ऑफलाइन टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है। ज्यादा से ज्यादा संख्या में आप पधारें और टेस्ट सीरीज जरूर दें। मैं वादा करता हूं आपसे कि ये टेस्ट सीरीज आपके लिए रामबाण साबित होगी।
अकेली टेस्ट सीरीज देने के बाद में ही आपको ऐसा लगेगा वाह मजा आ गया, क्योंकि ये टेस्ट सीरीज जो है ये पूर्णतया REET Pre को समर्पित है और हमारा जो बैच है वो आपके लिए, आपको समर्पित है। आपको हम उस बैच के माध्यम से शिक्षक बनाएंगे। उस बैच में आओ, प्री क्लियर करो और साथ में मेंस क्लियर करो और बन जाओ एक शिक्षक। तो चलिए चलिए विद्यार्थियों, जल्दी ही मिलते हैं अपन अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।